इंकम टाक्स के हिस्से को हटा दिया जाए तो कोई मेजर टेक अवे किसी भी सेक्टर के लिए यहाँ पर दिखाए नहीं दिखाए नहीं दिखाए नाम है विनीत मितल सहाब हमाई साथ है कोच एमने सिया है कि सबसे पहले अजय जी का रुख करेंगे अरे जी पहली बात तो ये कि बजट में साफ तोर पर ये भी कहीं नहीं माना गया कि आर्थिक सुस्ती है दूसरी बात ये कहीं भी कोई रोड़ मैप नहीं दिखाए दिया सिर्फ योजनाओ का जिक्र किया गया योजनाओ में कितना पैसा आवंटित किया जाएगा कितना अब हमारे सामने है. बड़ा मुद्ध हा कि एक सिंपलिफेकेशन होना चाहिए. जिस प्रकार से टाक्स हरस्मेंट हो रहा है वो एक कम होना चाहिए. क्रेडिट फ्रीज जो है उस पे काम होना चाहिए. फिसकल डेफेसित को थोड़ा स्लिप होने देना चाहिए और infrastructure पर investment होना चाहिए इन हर एक शेत्र में वित्मंत्री ने कुछ अपने सुझाव रखे हैं और जैसे सभी ने कहा है कि budget जो होता है एक continuation होता है कई सारे कदम उठाए गए थे पिछले कुछ महीनों में कई कदम उठाए जाएंगे इस budget के बाद और कुछ कदम budget में उठाए गए हैं all in all काफी positivity है मैं आपको बताओं जैसे हमारा शेत्र है उसमें एक क्रशी उड़ान योजना की बात कही गई है उसमें ये कहा गया है कि सौ नए एरपोर्ट उड़ान के स्कीम में जोड़े जाएंगे दोनों बहुत positive चीज़े हैं एक taxpayer का charter की बात कहीं कहीं है ये बहुत एक तकलीफ का मुद्दा है कि जो tax harassment हो रही है लोगों की उसमें बहुत लोगों को तकलीफ हो रही है उस एक वो बहुत positive चीज़े डिस्प्यूट resolution कहा गया है कि इस प्रकार से indirect taxes के जो dispute से उसका resolution की स्कीमती उसी प्रकार से direct taxes में भी वो लाई जाएगी तो कई positive चीज़े इस budget में हैं और मुझे लगता है कि इसको negate करना ठीक नहीं होगा विनीजी पांच बड़ी takeaways इस budget speech से आपके मेरे इसाब से सबसे बड़ा takeaway है मेरे लिए right of consumer जो consumer है उनको हग देना कि आप बिजली किसी से भी खरीदें और उससे क्या होगा कि utilities जो की cross subsidy वगरा चार्ज करके 9 रुपए बिजली का लेते थे तो इससे manufacturing इंडिया में ग्रो नहीं गई थी तो यह मेरे को लगा बहुत बड़ा announcement है दूसरा जो कुशुम के थो farmers की income डबल करना और उनकी जो अन्यूटिलाइज लैंड है या barren land है उस पे solar लगाना इसके थो बहुत जादा solar में investment आने की संभानाय पैदा हुई है और जो सबसे transformative चीज थी जो प्रदानमंत्री जी ने किये जो sovereign wealth fund है और pension fund है इनको tax exempt कर देना 2024 तक मतलब आज क्या है कि investment इंडिया में already 70 billion का रहा था मेरे को लगता है इस approach के बाद 140 आएगा और दुसरा जो इन्होंने dispute resolution का message दिया है यह सबसे बड़ा है अभी मैंने roadshow किया था अमेरिका में सबसे बड़ी इंडिया में problem क्या है कि हर चीज में आप लोग जगडा करते हो गवर्मेंट सबसे बड़ी और उसकी अपील कर रहे है वो भी computer के तुरू की जैसे उसे तो घुसखोरी खतम होगी दुसरा क्या जो tax terrorism की बात हो रही है वो कम होगी यह सारे विचार धारा है जब प्रदान मंत्री जी ने one to one meeting की थी तो industry ने suggest किया था तो actually जो अगर मेरी दृष्टी से देखेगा तो मेरे को क्या लगता है कि सरकार सुन रही है आज से अगर industry जो feedback दे रही है उसको corrective way में budget में indicative हो और detail में meetings में अच्छे से implement किया जा तो industry invest करेगी problem क्या थी कि निराशा का महौल था bank के पास जाओ तो सबको बोलती थी निरामोधी tax लगा रहे है यह tax लगा रहे है यह पूरे जो PMC bank का जो चक्कर हुआ उसके बाद आप bank के सामने प्रूब करना पड़ता है कि हम चोर नहीं है और आप हमको loan दे सकते हैं मतलब आज तक आपने एक रुपय का loan का default नहीं किया लेकिन bank के आदे NMD मिलना नहीं चाहते थे तो actual में सबसे बड़ी problem किया कि जब अगर मैं investment करना चाह रहा हूं तो मेरे को सयोग चाहिए bank में और इंडिया में nationalized bank जादा है अगर nationalized bank सयोग करना industry को बंद कर देंगे तो investment कैसे बढ़ेगा तो उस चीज़ी पे आज messaging हुई इसके पहले उसके पर messaging हुई और उसके साथ साथ आज MSME sector का payment नहीं होता था उनके पास equity की shortage थी equity अगर नहीं होगी तो आप debt कहां से लोगे तो उन्होंने इस बार क्या किया कि sub debt का concept चालो किया जो कि industry बहुत वर्सों से demand कर रही थी कि आप sub debt दीजिए और sub debt में भारा सरकार insure करेगी तो क्य होगा कि अगर मेरे पास suppose 100 रुपए है तो पहले मेरे को 40 रुपए equity की चाहिए होती थी तब MSME को loan मिलता था अब क्या है कि आपके पास 10 रुपए होगा 30 रुपए sub debt मिल जाएगा और 60 रुपए real debt मिल गया और 30 रुपए sub debt पे government insurance दे रही है और अब आदमी के नजर्ये से समझना चाहते हैं चीजों को तो जॉब निकलेगा ना सर जॉब निकलेगा ये बोल ये अगर industry बढ़ेगी तो job आएगा और job आएगा तो खुशाली आएगी आज क्या हो रहा था कि को industry नहीं लगा रहा था अब जैसे आज उन्हेंने power के छे इत्र में job का बहुत losses हुआ, real estate पूरा बैटा बैट गया, उसको बैठने के बाद किसने job दी, infrastructure ने दी, solar ने दी, मेरे एक एक प्लांट में हजार आदमी होते हैं, इस वक मेरे 12 प्रोजेक्ट चलने हैं, तो 12,000, मेरी जैसी छोटी company 12,000 employees को job दे रही है, तो ये जो job है, ये हालत पहले भी खासता है, तो एक security, दूसरी security की मदद कैसे करेगी, सर बताई, कमजोर आदमी, कमजोर आदमी की मदद नहीं कर सकता, लेकिन जो bank कर रहा है और जो भारत सरकार बैंकों को support करेगी, कि जो sub date देगी, तो तेजी आएगी, पहले क्या होता था कि MSME के लिए कोई पहले बात नहीं करता था, सब बड़े-बड़े industry की बात करते थे, आज जो किया गया कि MSME को हम सयोग करेंगे, MSME सकतिशाली होगा, तो सबसे बड़े job creator ही है, हमाई जैसी बड़ी company तो automation भी कर लेती है, जैसे पहले हम panel साफ कराते थे, गाँवालों से आज automation, robotics का जमन आ ग क्योंकि ना working capital मिल लई थी, ना debt मिल रहा था, ना equity मिल रहा था, इन्होंने तीनों विश्यों पर इस बार अच्छे से चर्षा करके उसको explain कर दिया, जिलिक जी बहुत आशावादी है, आपके aviation शेत्र में, जो नए airports का एलान किया गया है, funds allocation इन सब चीजों पर बारिकियों पर आपको लगता है कि इस बार वित्मंत्री कहीं न कहीं चूग गई, क्योंकि ये सर एक बहुत महतपून है, पैसा कहां से आएगा, कहां से ये जो आपके इस खीम में 50 एरपोर्ट, केवल पिछले दो वर्चों में, 50 एरपोर्ट जहां पर कोई एक हवाई जाहाज नहीं चाहता था, कोई वहाँ से फ्लाइट नहीं थी, कोई वहाँ से पैसेंजर नहीं थे, 50 एरपोर्ट जंदा हो गए, तो आज जो अनॉंसमेंट हु कोई भी बजट है, उसमें हमेशा एसे एक्सपेक्टेशन हो सकती है, कि और बहुत हो, लेकिन सबसे बड़ी बात इसमें है, कि पहली बार, इस बजट में मैंने सुना कि सरकार इस बात पर चर्चा कर रही है, कि एक विश्वास का महाल होना चाहिए, जो टैक्सेशन है, जो जो डिस्प्यूट्स हैं, उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे, एक हमें राइट्स देंगे, कि भाई, अगर कोई टैक्स टेर्रोरिजम टाइप चीज हमारे उपर हो रही है, तो उसका हमारे पास भी कोई राइट्स हैं, तो ये जो सब बाते कहेंगा, ये पहली ब अगर आपको फोई प्रजेक्टिट स्कोर्ट देते हैं, तो उसके लिए क्या थौट पॉसेट हैं? प्राबलम क्या था? कि हम इंडश्टलिस बहुत डर्पोग टाइप के होते हैं, हमको क्या है? कि लच्छमी जी को टेंशन पसंद नहीं है, लच्छमी जी क्या है? प्रगती तब करते हैं, जब आप हम लोग सबसे पहले सुबह उठके क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं, ब्रह अगर संवान मिलेगा और भैनी मिलेगा तो हम और इंवेस्ट करेंगे ltre हमको भी प्रगती अच्छी लगती है आज क्या हो गया था लास्थ दो साल से हम लोग भैस पे बैठते थे इंवेस्ट नहीं करते थे लोग डरते थे कि invest करेंगे बाल भटा हो गया सरकार कोर्ट में ले जाएगी कोई सुनवाई नहीं होगी लेकिन सुनवाई वापस चालो हो गई है और वही message आज budget के थो आ रहा है खुल के और उसके साथ मेरे छेतर में अगर देखिए तो सबसे बड़ी problem क्या थी कि developmental financial institution नहीं है banks borrow करते हैं short lend करते हैं long उनमें वो छमता थी नहीं आज मैडम ने वैसे कि वो 25 जार क्रोड बोला है करेंगे लेकिन 25 जार क्रोड को 10 टाइम leverage होता क्योंकि बाराश सरकार की institution होगे तो धाई लाग क्रोड का अगर सालाना debt और मिलने लग गया developmental financial institution से तो उससे प्रगति आए गया आपने 130 लाग करोड का संकल्प लिया है कि infrastructure के अंदर डालेंगे लेकिन भाराश सरकार तो सब कर नहीं सकती करना private sector को है private sector को equity और debt दोनों चीए दोनों समस्याओं का समाधान अगर pension fund को income tax नहीं लगेगा long term capital gain नहीं लगेगी तो वो तुरंत इंडिया में आएंगे उनका investment और LDCG को तो address किया है हाँ तो किया ना मैं वही बताना चाहरा हूँ कि आज उन्होंने announce करके sovereign wealth fund को और pension fund को एक तरह से सम्मान दिया और उसके बाद FPI को infrastructure dead fund में आने के लिए allow कर दिया और दूसरा चीज क्या है NIF की चर्चा चार वर्सों से हो रही थी अभी तक उन्होंने कोई ज़्यादा कारे नहीं किया था आज बिल्कुल clear cut हो गया कि infrastructure dead fund भी करेंगे और inform invest करेंगे बिल्कुल अंजना हमाई साथ विनीत मित्तल जी है कोच MNACI के विनीत जी बताईए तीन बड़े takeaways आज के budget से और क्या आपको लगता है कि खपत और मांग जिसकी सबसरा दरूरती सुस्त economy को रफ्तार देने के लिए वो बढ़े कि आज के income tax reforms है आज जो direction दिया इससे उमीद जातरीत होती है कि साथ अच्छा होगा और दिशा जो है परवर्तित हो रही है और लोग वैपार करने वाले को कश्ट देने के बजाए facilitating करेंगे ease of doing business की बात बहुत होती थी ease of living की बात बहुत होती थी अगर उसमें real sense में सुधार होगा तो इस economy को 5 trillion बनने से कोई नहीं जोग सकता actually मेरे से हिसाब से 130 क्रोड का देश अगर 5 trillion की economy नहीं बनेगा तो कौन बनेगा पांच लाख Indian 5 trillion की 5 कंपनिया चलाते है अजी जी आप दी इस बात से सहिमात हो जी और जहां तक आपने nominal GDP की बात की जैसे विनीच जी ने समझाया अभी nominal GDP में अगर आप inflation खटा दें तो real GDP की growth जिसकी बात सरकार आज कर रही है वो 5 या 5 प्रतिशत की बात कर रही है तो यह तो खम normal course में भी कर सकते हैं और हमें लगता है कि जरूर है लेकिन आप देखिएगा कि अगले दो या तीन क्वाटर में यह bounce back जरूर होगा पांच साड़े पांच प्रतिशत तो कुछ भी growth rate नहीं है अप हमें तो 6 साड़े 6 कम से कम aim करना चाहिए और आने वाले वर्षों में 7 साड़े 7 प्रतिशत से कम real GDP growth उससे कम हमारी होनी नहीं चाहिए ने तो we will fail as a country आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया